हाई फ्रेंट्स आप सभी को मैं नमस्कार आप सभी का रीटेल स्मार्ट इंवेस्टरी यूट्यूब पर शौगत है दोस्तों आज हम लोग एक मजबूत एटी फंडामेंटल वाले इस टोक लोकि लार्षन अन्ट उब्रो गुरूप से आती है और इटी सेक्टर में काम करती है LTTS के बारे में बात करने वाल है ऐसे तो IT सेक्टर में एक और भी कमपनी है LTI वो भी Larson and Tubro Group की ही है और IT सेक्टर में काम करती है तिसरी कमपनी Mindtree है वो भी L&T Group से ही आती है और वो भी IT सेक्टर में काम करती है तो इस परकार हम लोग जान रहें कि L&T Group से तीन आईटी सक्टर की कमपनिया है माइन ट्री, LTI और LTTS और तीनों के तीनों ही काफी तगड़ा परफॉर्मेंस दिखा रही है शेर मार्केट में तो आज के इस डिसकसन का टॉपिक रहने वाला है LTTS के उपर और अगर हम लोग LTTS के जो रिटर्न प्रोफाइल है उसको अगर हम लोग चेक करें तो यहाँ पर देखना है कि पिछले पांच दिन में तक्रिवन 2% का रिटर्न, पिछले एक महना में तक्रिवन 7.5% का रिटर्न, पिछले छे महना में 54% का तगड़ा रिटर्न, और जन्वारी से अभी तक year to date 65% का रिटर्न और पिछले एक साल में 154% का तगड़ा रिटर्न और पांच साल में 357% का रिटर्न और मैक्सिमम पिरेड में इसने 357% का रिटर्न दिया यानि कि ये पांच साल में अपने निवेसों और पैसा तक्रिवन 4.5 गुना से ज़्यादा ये कर चुकी है तो दोस्तों जो भी कंपनी इतने सांदार रिटर्न देती है उसके करेंटर्न जो काफे स्टांग allowed अर्वर्फ़ Kingston ये संता और हम लोग ने एकुपर सारे वीडियो बनाई है जिसे में हम लोग ने फटक्निकल अनल्चिस किया धृचिक्शु का arrived to गार्वम सारे के सारे वीडियो मेरी चैणल में उपलव्थ हैं आप उन्हें ढून करके देख सकते हैं और इस वीडियो में दोस्तों हम लोगों का डिसकसन का टॉपिक सिफ टेक्निकल पार्ट तक ही सिमत रहेगा और जो टेजी हम लोग LTI में बनता हुआ देख रहे हैं यह तेजी इस स्टॉप को कहां तक ले जा सकेगी उस बात पर हम लोग चर्चा कर फर्स टाइम आया हो तो फटाफट मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने और अगर सब्सक्राइब कर दिया है तो बेल आइकन को प्रेश करना न भूलें क्योंकि मैं जितने भी एनालिटिकल और इंट्रेस्टिंग वीडियो ले करके आता रहता हूं जब भी मैं अपलोड करू अपने चैनल पर तो सबसे पहला नोटिफिकेशन आपको मिलेगा और आप कोई भी वीडियो मीस नहीं करोगे और दूसरी बात है तो मैं चाहूंगा कि आप इस वीडियो को सुरू से ले करके अम तक देखें चुकि वीडियो में काफी जानकारियां छूपी होती है अगर आप स्कीप करके देखोगे तो बहुत सारी अहम जनकरियां छूट जाएगी और हो सकता है इसके चलते आपका निरने गलत हो जाए तो उमीद करता हूं कि आप सुरू से अंतक बने रहोगे तो अब दोस्तों हम लोग आगे बढ़ते हैं और सीधे इसके टेकनिकल चार्ट पर आजाते हैं कि टेकनिकल चार्ट पर ल्टीटीएस की स्थिति क्या बन रही है इसक्रीन पर दोस्तों हम लोग ल्टीटीएस के मन्थली चार्ट को देख रहे हैं और जैसा कि हम लोग देख रहे हैं दोस्तों कि मन्थली बेसिस पर यह देखे लगातार हाई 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 हा यह काफी बुलिस ट्रेंड में चल रहा है LTS मतलब काफी हाई डिमाइड में है इनके सेर और हम लोग यहां पर देख पा रहे हैं दोस्तों कि जो इसने ब्रेक आउट दिया है यह काफी अच्छे वॉलूम के साथ दिया है तो जो रैली इसमें बन रही है दोस्तों आगे काफ तो यहां पर देखिए इसके जो सेर भाव है वो अपने 50 डेज एमा और 20 डेज एमा से काफी ऊपर ट्रेड कर रहे हैं और यह मंतली बेसिस का चार्ट है दोस्तों अगर हम लोग इसके चार्ट को विकली बेसिस पर चेंज कर लें तो विकली बेसिस पर भी यह काफी स्टॉ दोस्तों क्योंकि मंतली चार्ट से जो टार्गेट होते हैं वो काफी असानी से हम लोग पकड़ पाते हैं कि यह स्टॉक आने वाले समय में मंतली बेसिस पर कहां पर जा करके ट्रेड कर सकता है तो दोस्तों अब इसके टार्गेट को समझने के लिए हम लोग कुछ टार्गेट है उसको समझ पाएंगे तो समय पाइंगे दोस्तों हम लोगों ने यहां पर सपोर्ट रेसिस्टेंस ड्रॉड कर लिए extension basis पर और अगर हम लोग इसके target को लगाने की बात करें कि आखिर यह stock कहां तक जा सकता है तो जो immediate strong resistance देखने को मिल रहा है दोस्तों यह देखे इस जगह पर है तो यहां पर हम लोग एक horizontal line draw कर लेते हैं और यह समयने कोशिश करते हैं कि कौन सा level आ रहा है तो यह हम लोगों ने एक horizontal line draw कर लिया इसके thickness को हम लोगों ने बढ़ा लिया तो दोस्तों जो level निकल करके सामने आ रहा है वो 4763 इस level को दोस्तों आप no down कर ले काफे strong resistance का काम करेगा आने वाले दिनों में और यह से जो तेजी दिखा रहा है अवस ही इस resistance को पार करने की कोशिश करेगा तो यह दोस्तों short term target है और अगर हम लोग long term target की बात करें कि long term में यह कहां तक जा सकता है तो इसके लिए हम लोगों को एक और horizontal line draw करनी होगी तो हम लोग उसको भी draw कर लेते हैं हम लोगों ने एक और horizontal line draw कर लिया जो की red color से हम लोग देख रहे हैं तो यहां पर क्या level निकल करके आ रहा है दोस्तों सामने तो यहां पर जो level आ रहा है दोस्तों वह आ रहा है 6291 तो यह दो level है दोस्तों एक तो 4763 जो की strong resistance का काम करेगा लेकिन यह share इस resistance को अबस से तोड़ेगा चुकि IT कंपनियों के result काफी सांदार देखने को मिल रहे हैं और quarter one के result इन्होंने जो प्रस्तूत किये थे उसमें इनके जो hiring charges थे इन्होंने जो new recruitment किये थे उस पर इनके wages के cost बढ़ते वे देखने को मिले थे जिसके चलते इनके revenue तो काफी बढ़े थे लेकिन net profit में हलका-फुलका दबाव देखने को मिल रहा था तो अब इसके जो quarter two, quarter three, quarter four के result आएंगे वो काफी सांदार देखने को मिलेंगे यह company outperform करेगी इसलिए मैं बोल रहा हूं कि यह जो short term target है 4763 यह काफी आसानी से achieve होता हुआ हम लोग देख पाएंगे और अगर लंबे समय की बात करें अगर हम लोगों का नजरिया लंबा रहे तो लंबे समय में करीब डेर से दो सालों में यह stock 6291 या बोलिए 6300 का जो लेवल है वो आसानी से इस stock में हम लोग आता हुआ देख पाएंगे ऐसा हम लोग पूरे विश्वास के साथ का सकते हैं तो दोस्तों अगर आपके भी portfolio में LTTS का share है तो आप मेरे comment box में जरूर comment करें और आपने किस level पर लिया है वो मेरे साथ share करें मुझे भी जान करके काफी खुसी होगी यह आपने किस price पर buy किया है और आपकी भी राय LTTS के उपर कुछ है तो वो भी आप मेरे comment box में comment करें के share करें मेरे साथ और दोस्तों हम लो करें मेरे